हेलो दोस्तों नमस्कार, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सभी लोग? अभी तो हम लोग जस्ट कुछ देर पहले ही बात की आपसे। सो सॉरी गाइज, आज एक कमेंट मेरे को यहाँ पे आया है प्रीति मैम का कि सर आजकल इस टाइमिंग पे यानी इस समय आप सभी सेशन के लिए लेट हो जा रहे हो। जी हाँ, आज तो कुछ ज़्यादा ही हो रहा है। एक्चुअली में बैक टू बैक क्लासेज हो रही हैं जिस स्टूडियो में, तो वहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, ये पीपीटी सेट करना, वापस से शेड्यूल करना, तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है बच्चे। कोई नहीं, आ, इसको इस चीज़ को और अच्छे से सही करेंगे। सो गाइस फटाफट आ जाओ जल्दी जल्दी और स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना सेशन। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा, हम लोग इस हमेशा एक चीज़ बात करते हैं कि आपके पास ऐप है तो आप ऐप इंस्टॉल करो फटाफट जाके, और नहीं चैनल को सब्स भाई जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि उनको क्लासेस की नोटिफिकेशन मिलती रहे सभी क्लासेस की। ओके एंड uh, सबको very very good afternoon, good afternoon, good afternoon. और दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं सीधे किसके बारे में, तो गाइस सीधे Small Finance Bank के बारे में बात करेंगे। गाइस आज हम लोग बात करेंगे Small Finance Bank और Payments Bank में, यानी जो इंडिया में जो हमारे कितने Small Finance Bank हैं, क्या कैसे वर्क करते हैं ये, और कितने Payments Bank हैं इंडिया में और ये कैसे वर्क करते हैं, इनके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है। सो गाइज एक चीज़ और, कल आ, और इसी से रिलेटेड आज हम लोग यहाँ पर एमसीक्यूज भी डिस्कस करेंगे, एक फटाफट समरी करके, और जो चीज़ें हैं यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो गाइज अगर हम बात करें Small Finance Bank की, तो पहले हम यहाँ पर आपसे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। Small Finance Bank के बारे में पहले यहाँ से हम आपसे डिस्कस करते हैं। और Small Finance Bank जैसे क्या, ऐसे समझना, Small Finance Bank आया है कब, तो गाइस किसके अंडर में रजिस्टर्ड होता है, कैसे, तो दोस्तों ये रजिस्टर्ड होता है कंपनीज एक्ट, याद रखना कंपनीज एक्ट उन्नीस सौ यानी कि छप्पन यानी कि दो हज़ार तेरह, किस एक्ट के अंडर में, तो इस एक्ट के अंडर में रजिस्टर्ड होता है कोई भी Small Finance Bank। मेरे साथ बोलते चलना और आपको कमेंट में बताते चलना है कि आ, नहीं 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 गायत्री क्लास है, अभी क्लास है आपका बच्चा, आप सारा कुछ होगा। सो गाइस एक बारी सेशन को शेयर कर दो आप सभी लोग, ताकि लोग जुड़ सके हम लोगों के साथ, ठीक है, जितने भी लोग हैं, ठीक है। मेरी बात ध्यान सुनना गाइस, ये एक टॉपिक है, हमने आपको बताया था नहीं, सब कुछ डिस्कस करेंगे बिल्कुल बेसिक से, बेसिक टू एडवांस। यानी कि अभी हम लोग बात किया इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री, फिर उसके बाद एक दो क्लास वहां पे चली, उसका एमसीक्यू डिस्कस किया, बैंक हेडक्वार्टर बात किए, हम लोगों ने पढ़ा rbi, rbi के फंक्शन पढ़े, rbi के सब्सिडरीज पढ़ा, फिर उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा नाबार्ड, नाबार्ड पढ़ा, नाबार्ड के फंक्शन, सब्सिडरीज, एसोसिएट पढ़े, और दोस्तों उसके बाद हम लोग इस चीज को रिपीट करने लगे। अब वापस से आते हैं, अब अगला टॉपिक हमारा Small Finance Bank in India, यानी कि जो भी इंडिया में Small Finance Bank और पेमेंट बैंक, और इसमें अंतर क्या है दोनों, ये दोनों वर्क कैसे करते हैं, काम कैसे करते हैं, इनका कहां पर रजिस्टर्ड होते हैं, कितनी कैपिटल इनको रिक्वायरमेंट होती है, तो ये सब कुछ हम बात करेंगे, फिलहाल देखते चलना।
दोस्तों Small Finance Bank ये रजिस्टर्ड हुआ है कंपनीज एक्ट 2013 के अंतर्गत। गाइस Small Finance Bank किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था? अभी हम आपको इसका रिटर्न दे देंगे, इसका पीडीएफ दे देंगे। Small Finance Bank किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था? तो दोस्तों आपको बताते हैं Small Finance Bank लाया गया था किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे, तो आपको याद करना, मेरे साथ बोलते चलना, ये क्वेश्चन हम लोगों ने बात कर रखा है, उषा थोराट कमेटी। कौन सी कमेटी? उषा थोराट कमेटी के रिकमेंडेशन पे Small Finance Bank को लाया गया था दोस्तों, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। Small Finance Bank जब इनिशियली आता है, शुरुआती दिनों में जब भी Small Finance Bank आता है, इसको कितने कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है? सो गाइस इट्स 200 करोड़, 200 करोड़ रुपए की रिक्वायरमेंट होती है जब initially small, Small Finance Bank आता है। गाइस Small Finance Bank आपको बता दें ये रिमोट एरियाज यानी जो, अ, रूर, रूरल एरियाज यानी कह सकते हो कि दूर दराज के जो क्षेत्र थे उनके ऊपर यानी काम करने के लिए वर्क यानी कि कहने का मतलब जो अनबैंक्ड एरियाज थे, अनबैंक्ड सेक्टर्स थे, यानी कि, अ, कहने का मतलब गांव, यानी कि ऐसे एरिया जहां पर बैंक है ही नहीं एक्चुअली, उन सब जगहों पर ये वर्क करने के लिए लाए गए थे। Small Finance Bank कम पैसे में नॉर्मल बैंकिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। दोस्तों आपको बता दें ये सारे काम करता है, लाइक, अ, कहने का मतलब क्या, तो कासा यानी कि डिमांड डिपॉजिट में अकाउंट ओपन कराता है, करंट और सेविंग। दोस्तों ये राफा में अकाउंट ओपन कराता है, आरडी एंड एफडी, कासा राफा सब में वर्क करता है कौन? Small Finance Bank गाइस, ये आपको याद रखना है, ठीक है। दोस्तों ये डेबिट कार्ड प्रोवाइड करता है और क्रेडिट कार्ड भी देता है। सो दोस्तों ये भी आपको याद रखना है यहां पर सारी चीजें यानी कि Small Finance Bank के रिगार्डिंग। बोलो क्लियर है ये चीज, इतना क्लियर है, हाँ या ना? गाइस यहां पे सारी चीजें आपको याद रखनी है। Small Finance Bank क्या करता है, तो आपका लोन देता है, क्रेडिट कार्ड देता है, ठीक है, क्रेडिट कार्ड देता है, डिमांड डिपॉजिट में वर्क करता है। डिमांड डिपॉजिट मतलब करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट और time deposit and term deposit में राफा, आरडी और एफडी में वर्क करता है। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड देता है और लोन भी प्रोवाइड करता है। ये I think सबको पता होगा। और प्रेजेंट टाइम पे इंडिया में कितने Small Finance Bank है? 12 Small Finance Bank है दोस्तों। कितने टोटल? टोटल 12 Small Finance Bank है। और रागिनी मैम का क्वेश्चन है कि sir RAFA full form, sir RAFA का फुल फॉर्म है Ragini ma'am R A recurring account and F A मतलब फिक्स्ड अकाउंट, यानी कि हम लोग बोलते हैं ना आरडी एंड एफडी, क्या बोलते हैं बच्चे? आरडी एंड एफडी, तो राफा उसी को बोलते हैं। ये आपको याद रखना है, RAFA, RD and FD, CASA current account and saving account, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये ध्यान रखना है दोस्तों। ऑफकोर्स डिपॉजिट, सानवी मैम क्या बात कर रहे हो, ऑफकोर्स डिपॉजिट करेगा बच्चा, डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, सारे डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, यानी कि हमने बोला क्या, करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट का। तो गाइस ये तो हमारा अपनी नजर में अपनी तरफ से बेसिक था जो हम लोगों ने पढ़ा, लेकिन गाइस अब इसमें हम इससे बात करते हैं क्या होता है, इंट्रोडक्शन की बात करें, किसके इंट्रोडक्शन की, Small Finance Bank की इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। अब यहां पे सुनते चलना है, अकॉर्डिंग टू RBI, RBI क्या बोलता है, इसको कैसे इसका इंट्रोडक्शन देता है RBI, यहां पे ध्यान से सुनना।
Bank with a small finance bank licence can provided basic banking services of acceptance, यानी स्वीकार करता है, ऑफ डिपॉजिट एंड लेंडिंग, यानी कि जमा को स्वीकार करता है और लोन देता है, लेंडिंग करता है। कौन? द एम बिहाइंड दीज, इसके पीछे उद्देश्य क्या है? To provide financial inclusion to sections of the economy not being served by other bank such as small business unities, units, small and marginal farmers, micro and small industries and unorganised sectors entities. यानी कि क्या करता है ये? फाइनेंशियल इंक्लूजन की सर्विसेज प्रोवाइड करता है। ध्यान से सुनना, ये फाइनेंशियल इंक्लूजन की सर्विसेज प्रोवाइड करता है दोस्तों, चाहे वो, आ, सब टू स्मॉल बिजनेस यूनिट्स को लोन भी प्रोवाइड करता है, ठीक है, सपोर्ट करता है स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स को, एमएसएमई सेक्टर को और, और, अनऑर्गेनाइज सेक्टर एंटिटीज को भी सपोर्ट करता है ये सारी चीजें। यानी कौन? Small Finance Bank, ठीक है। अब दोस्तों ये चीजें तो पता है, अब यहां पर आते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब एक एक पॉइंट जो हम, हमको बेसिक आपको जो यहां पे चीजें क्लियर करनी है हम आपको समझाते चल रहे हैं, आपको देखते चलना है। अगर नोट डाउन कर रहे हो तो नोट डाउन भी कर लेना है, ठीक है। अगर आपसे नोट डाउन करना है आपको तो बेझिझक आप नोट डाउन कर सकते हो यहाँ पे, आप समझना। वैसे हम इसका पीडीएफ अपने सामने ही आपको शेयर करेंगे ताकि आपको मिल जाए। गाइस एग्जिस्टिंग ऐसे आते हैं, existing non banking financial companies, यानी कि यहां पे किसकी बात की जा रही है? एनबीएफसी। अभी हमने आपको एनबीएफसी के बारे में बात किया था ना, ठीक है, एनबीएफसी के बारे में बात किया था। एनबीएफसी जिसका पूरा नाम है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज। अगर हम बाइफर्केट करें बैंक और एनबीएफसी का तो बहुत अंतर है। Bank deposit, demand deposit accept करता है, लेकिन एनबीएफसी डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करता, यानी एनबीएफसी करंट और सेविंग में एक वर्क नहीं करता। आपको याद रखना, micro finance institutions and local area banks can apply to become small finance bank, यानी कि कोई एनबीएफसी, कोई माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस और कोई लोकल एरिया बैंक कोई भी हो अप्लाई कर सकता है किसके लिए? स्मॉल फाइनेंस बैंक्स के लिए। बोलो क्लियर है? ये याद रखना, कोई भी अप्लाई कर सकता है। They can be promoted either by individuals, corporate trust और सोसाइटीज, यानी किसके द्वारा, किसी के द्वारा भी ये प्रमोट किए जा सकते हैं, कोई भी कर सकता है इसको, चाहे वो इंडिविजुअल हो, चाहे वो कॉर्पोरेट हो, चाहे वो कोई ट्रस्ट हो, चाहे वो कोई सोसाइटी हो। तो दोस्तों ये ध्यान रखना है। अब यहां पे ध्यान सुनना, they are established as public limited company in the private sector under the Companies Act 1956। दोस्तों इसी कंपनीज एक्ट में संशोधन किया गया है जो लिखा हुआ है कंपनीज एक्ट 2013। तो गाइस ये भी आपको याद रखना है, यानी कि वही कंपनीज एक्ट 2013 है। तो दोस्तों आपको याद रखना है ये चीज, यानी कि कंपनीज एक्ट 1956 के अंडर में रजिस्टर है, ये स्टार्ट होता है, जिसका अमेंडमेंट करके क्या कर दिया गया, कंपनीज एक्ट 2013। बोलो क्लियर है गाइस? ये चीजें क्लियर है, कोई भी आ सकता है। अगर अगला पॉइंट है दोस्तों, they are governed by the provisions of Reserve Bank of India Act 1934 and Banking Regulation Act 1949 and other relevant state, यानी कहने का मतलब क्या, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी RBI एक्ट 1934, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, इससे की इस प्रोविजन जो होते हैं, इसके जो प्रावधान है उसके अंतर्गत ये काम करता है। ये आपको सारी यानी कि सारी चीजें RBI की अंडर में गवर्न करता है, ये याद रखना। RBI के दो यानी दो मेन एक्ट है, आपको याद रखना है कौन कौन से मेन एक्ट है। एक है RBI एक्ट 1934, जो बैंक इसका उल्लंघन करता है RBI एक्ट का, उसके ऊपर RBI ने देखा होगा पेनल्टी भी इंपोज करता है, भले से वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया क्यों ना हो। उसका best example State Bank of India था दोस्तों, जिसके ऊपर 1 करोड़ का पेनल्टी इंपोज हुआ, अभी नवंबर की बात है, ठीक है। तो गाइस आपको याद रखना है यहाँ पे, जी हाँ प्रिंसी, लेकिन अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जो होते हैं बच्चे, अगर वो Small Finance Bank बनने जाता है बाबू, तो उसको 100 करोड़ रुपए लेके जाना है। लेकिन इनिशियली सपोज that हम और आप एक सपोज एक इंडिविजुअल है और हम और आप Small Finance Bank ओपन करना चाहते हैं, हमारे पास फाइनेंस सेक्टर में 10 साल का अनुभव है, तो हम क्या करेंगे, तो हम बच्चे क्या करेंगे, हमको क्या करना होगा, 200 करोड़ की रिक्वायरमेंट होगी इस बैंक को ओपन करने के लिए, ठीक है। कहने का मतलब क्या कि ये प-, प्राइवेट सेक्टर, यहां पे लिखा हुआ है पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, पब्लिक यानी कि नॉर्मली ऐसे याद रखना, establish as public limited company, जैसे नॉर्मल बैंक होते हैं, in the private sector, private sector में पब्लिक लिमिटेड कंपनी है दोस्तों, जो किसके अंडर में, कंपनीज एक्ट 1956 के अंडर में रजिस्टर्ड होता है, यानी कि स्टैब्लिश कराया जाता है इसको, ये याद रखना, ठीक है। और एक चीज और याद रखना, the banks will not be restricted to any region. भाई ये जो बैंक है ना, वो किसी रीजन में रिस्ट्रिक्ट नहीं होते, किसी भी रीजन, किसी भी रीजन की बात करें, ये बैंक किसी भी रीजन में रिस्ट्रिक्टेड नहीं होते गाइस, ये याद रखना आप लोगों ने। यानी कि ऐसा नहीं कि अगर, अ, यूपी में काम कर रहा है लद्दाख में काम नहीं करेगा, ऐसा कुछ नहीं है, कहीं पे भी ओपन हो सकता है। जैसे कुछ बैंक ऐसे थे जो सभी जगह थे लेकिन कहां नहीं, कुछ यहां पर नहीं था, वहां नहीं था, तो ऐसा कोई रीजन नहीं है आ, कि पर्टिकुलर कि नहीं, नहीं, नहीं यहां पर यह बैंक काम करेगा और कहीं नहीं करेगा। तो गाइस आपको ये याद रखना है, ठीक है, the bank will not be restricted to any reason. अगले पॉइंट को चलते हैं गाइस, ये वाला पॉइंट हम लोगों ने पढ़ा है, छठवां पॉइंट हम लोगों ने अभी अभी जस्ट डिस्कस किया है, किसकी जो, आ, कैपिटल को लगाना है, इस बैंक को लगाने की जो कैपिटल होगी एटलीस्ट कितनी होनी चाहिए, तो 200 करोड़ की। गाइस इसकी कैपिटल कितनी होनी चाहिए, 200 करोड़ रुपए का क्या होना चाहिए, यानी कि, आ, इनिशियली अगर हम स्टार्ट करते हैं, सपोज that अभी हमने लगाया है तो कितना च-, होना चाहिए हमारे पास पैसा, 200 करोड़ रुपए। अगर ऑलरेडी हम, आ, कोऑपरेटिव बैंक हमारे पास है, ठीक है, अब हम इसी से Small Finance Bank बनाना चाहते हैं तो दोस्तों वहां पर हमको 100 करोड़ की रिक्वायरमेंट होगी। पेमेंट बैंक है तब पेमेंट बैंक से हम Small Finance Bank की ओर जाएंगे तो 100 करोड़ की रिक्वायरमेंट होगी। तो ये चीजें ध्यान रखना आप लोगों ने। ओके, नेक्स्ट पॉइंट, अगला पॉइंट है सेवेंथ नंबर का पॉइंट है, they can accept any deposit like saving, जैसा भी हमने बताया सेविंग और करंट, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, CASA, fixed deposit and recurring, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, राफा, ठीक है। ये सभी डिपॉजिट क्या करते हैं, लाइक कॉमर्शियल बैंक की तरह सभी डिपॉजिट को एक्सेप्ट करते हैं। बोलो क्लियर है ये कि नहीं?
जी हाँ, जी हाँ वर्षा मैम, सीबीओ के लिए बेटा आपका एक्सपीरियंस होना मैंडेटरी है, आपके पास शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक का एक्सपीरियंस होना चाहिए बच्चे, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं हो उस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। और वो बहुत मजेदार फॉर्म है यार, क्योंकि उसमें ga आ रहा है। अब समझ रहे हो ga, ga क्या है? बेसिकली आपको डेडिकेटेड बैच उसके ga के लिए है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारा चीज। फिलहाल हम बात करेंगे उसके लिए, आप यहाँ पे देखो तो गाइज ये क्या है, they can accept any deposit, कोई एक डिपॉजिट एक्सेप्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन, अनलाइक पेमेंट बैंक, ठीक है, small finance bank will be allowed to lend money also, यानी कि, आ, लाइक पेमेंट बैंक, ऐसे याद रखना, लाइक पे, आ, जैसे अनलाइक, यानी कि यहाँ पे पेमेंट बैंक की बात करें, यहाँ पे देखो बात किया गया है पेमेंट बैंक की। पेमेंट बैंक क्या करता दोस्तों, पेमेंट बैंक लोन नहीं देता, आपको पता होगा, इसीलिए लिखा हुआ अनलाइक। तो पेमेंट बैंक लोन नहीं देता, तो यहां पे लिखा हुआ है small finance bank will be allowed, small finance bank को अलाउ किया है rbi ने टू लेंड मनी आल्सो, यानी कि नॉर्मल लोन दे सकता है जैसे हमारे नॉर्मल कॉमर्शियल बैंक लेते देते हैं। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि अभी पेमेंट बैंकों को लाइसेंस, यानी कि पेमेंट बैंक लोन नहीं प्रोवाइड करते, तो ये याद रखना, but small finance bank loan देता है, ठीक है, ये याद रखना। Next point, for the initial 3 year prior approval will be required for branch expansion, यानी कि बाबू आपको बता दें, आपने सपोज that 100 ब्रांच ओपन किया है, सॉरी 100 ब्रांच आपने ओपन किया है, टोटल 100 ब्रांचेज ओपन किए, और आपको ब्रांच ओपन करना है आगे में, एक्सपेंड करना है, एक्सपेंशन करना है अपने ब्रांचेस का, तो आपको उसके पहले 3 साल पहले आपको rbi को इन्फॉर्म करने का, भाई माई बाप मेरे को मौ-, मेरे को क्या करना है, अपने ब्रांच को, अपने ब्रांच को एक्सपेंड करना है, यानी कि, आ, एक्सपेंड करना है, यानी कि बढ़ाना है और जगह पे ब्रांचेज ओपन करने हैं। उसके लिए आपको कितने साल पहले बताना पड़ेगा, इनिशियली 3 साल, यानी कि बेसिकली अप्रूवल होना चाहिए, रिक्वायर्ड होना चाहिए ब्रांच एक्सपेंशन का। तो ये आपको याद रखना, फॉर इनिशियल 3 ईयर गाइस, याद रखना 3 साल, ठीक है। एंड दोस्तों फिर promoter should have 10 years experience in the banking and finance, यानी गाइस प्रमोटर मतलब कहने का मतलब क्या, जो बैंक, गाइस कहने का मतलब क्या है, जो बैंक अगर कोई भी बैंक लगने जा रहा है, यानी कि आप अपना बैंक लगा रहे हो Small Finance Bank, ठीक है, तो इसके पास कितने साल का अनुभव होना चाहिए गाइस, 10 इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आपको क्या करना होगा, आपको लाइसेंस मिलेगा Small Finance Bank के लिए। बोलो क्लियर है ये चीज दोस्तों, सारे पॉइंट क्लियर है, हाँ या ना गाइस? ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्लियर हैं आपके, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो हमारे एग्जाम में अभी अभी हम एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे तो आपको बताना होगा। नहीं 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 गायत्री मैम, अगर आप Payments Bank ओपन कर रहे हो बेटा तो वहां पर कोई आप लोन दे ही नहीं सकते हो, तो कोई रूल और रेगुलेशन है ही नहीं है। लेकिन Small Finance Bank में आप अगर Small Finance Bank का लाइसेंस मिला है तो आप आराम से लोन दे सकते हो बेझिझक। हाँ, अपनी कहते ना, हम अपने औकात के हिसाब से देंगे। अब ये नहीं कि पेमेंट बैंक से मांगो 200 करोड़ का लोन दे दो तो वो थोड़ी ना दे पाएगा। तो सॉरी, Small Finance Bank से, अगर Small Finance Bank से आप बोलोगे 200 करोड़ का लोन चाहिए तो वो नहीं, कहने का मतलब वो अपने हिसाब से लोन आपको आ, देगा, बट देगा लोन इसके अलाउ है, ये याद रखना।
देखो प्रियंका मैम बोली टेन ईयर का एक्स, अरे प्रियंका मैम आप ऐसे समझना ना, ऐसे समझो क्या कि अगर सपोज दैट आप आ रहे हो, आप Small Finance Bank का लाइसेंस लेने आ रहे हो, ठीक है, तो गाइज आपको क्या करना होगा, आपको इसके पहले, इसके पहले बेटा दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। किसमें? एनबीएफसी के क्षेत्र में। हमने आपको बताया ना, या तो एनबीएफसी रहो या तो म्यूचुअल फंड इंस्टीट्यूशन में रहो, ठीक है, या फिर कोई सा भी हो किसी भी सेक्टर में, बस फाइनेंस का सेक्टर होना चाहिए। कौन सा? दस साल फाइनेंस के सेक्टर में आपका अनुभव होना चाहिए, फाइनेंस के सेक्टर में टेन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको, याद रखना टेन ईयर्स के दस साल का अनुभव होना चाहिए आपको, ये याद रखना है फाइनेंस के सेक्टर में। अब कोई सा भी दस साल हो जब तभी आप अप्लाई कर पाओगे Small Finance Bank के लिए, अदरवाइज अगर दस साल का अनुभव नहीं है तो आपको लाइसेंस नहीं मिलेगा। बोलो क्या होगा, क्लियर है कि नहीं है? बोलो क्लियर है गाइस? अरे प्रिया बच्चे अभी देखो, और गाइस ये आपके टोटल Small Finance Bank है इंडिया के, टोटल Small Finance Bank है इंडिया के, आपको याद रखना है टोटल के टोटल Small Finance Bank है, ठीक है। ये आप देख सकते हो यहां से यहां तक एयू है, capital Small Finance Bank, Fincare, Equitas, ESAF, Suryoday, Ujjivan, Utkarsh, North East, Jana, Shivalik and Unity. अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि लास्ट Small Finance Bank कौन सा है, तो लास्ट Small Finance Bank है हमारा बारहवें नंबर का यूनिटी Small Finance Bank. कौन सा है? Unity Small Finance Bank. बोलो क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ या ना? बोलो इतना क्लियर है guys? Unity Small Finance Bank. दोस्तों पेमेंट बैंक के लिए कोई एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती प्रिंसी, प्रिंसी मैम इस पेमेंट बैंक के लिए कोई अनुभव की रिक्वायरमेंट नहीं होती, ना तो पांच साल, ना तो चार साल, ना एक साल, कोई सा भी नहीं, ठीक है। बोलो क्लियर है ये चीज? आते हैं गाइस नेक्स्ट पॉइंट को मूव कर। ये हमारे टोटल बारह Small Finance Bank है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। हाँ, उज्जीवन का नहीं रागिनी मैम, उज्जीवन का नहीं, उत्कर्ष का हेडक्वार्टर वाराणसी में है, उत्कर्ष का हेडक्वार्टर वाराणसी में है, ये याद रखना। उत्कर्ष Small Finance Bank का हेडक्वार्टर वाराणसी है, उज्जीवन का हेडक्वार्टर आपका है बेंगलुरु, ठीक है। ईएसएफ का है त्रिशूर, जिसका है चेन्नई, इसका है जालंधर, इसका है जयपुर। तो आपसे कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि इनमें से किसका हेडक्वार्टर जालंधर में है, इनमें से किसका हेडक्वार्टर जयपुर में है, तो आपको याद रखना है, ठीक है। पीडीएफ तो दे देंगे, पहले पढ़ तो ले भाई, पहले पढ़ तो ले।
नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं गाइस, अगले क्वेश्चन को चलते हैं। अगला पॉइंट हमारा, अब आप, हम लोग अब उसी Small Finance Bank से, अभी आपका इसके बाद पेमेंट बैंक भी है, Small Finance Bank से एमसीक्यूज कराते हैं। और सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहा ये, the head office of which among the following Small Finance Bank is located in Jaipur. दोस्तों इनमें से किसका हेडक्वार्टर, किस Small Finance Bank का हेडक्वार्टर जयपुर में स्थित है? Capital Local Area Bank Limited, ESAF Micro Finance and Investment Private Limited, AU Small Fincare Bank या उत्कर्ष Small Finance Bank या Ujjivan Financial Services Private Limited. यानी कि ये तो सारे पुराने नाम है उसके, हमने पुराने नाम बना रखे, जैसे लोकल एरिया बैंक हुआ करता था, एलएबी लैब हुआ करता था, कौन? कैपिटल। अब इसी को Small Finance Bank का लाइसेंस मिला, यही क्या होगा? कैपिटल Small Finance Bank, तो आपको याद रखना होगा। ESAF Micro Finance and Investment Private Limited था, इसी को लाइसेंस देके दे दिया गया ईएसएफ क्या, तो Small Finance Bank. तो गाइज आपको याद रखना है। और इसमें किसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जयपुर में है। तो इसमें हेडक्वार्टर है एयू Small Finance Bank का हेडक्वार्टर जयपुर में। कहां पर है? जयपुर। दोस्तों आपको याद रखना है एयू Small Finance Bank की बात करें, अभी इसका नाम हाईलाइट है क्योंकि इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं, तो इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं गाइस, आपको याद रखना है कौन कौन है। तो दोस्तों कियारा आडवाणी, कियारा आडवाणी, दोस्तों कियारा आडवाणी और, और कौन कौन है? आमिर खान, और है आमिर खान। सो दोस्तों आपको ये याद रखना, कियारा आडवाणी और आमिर खान इसके क्या है? ब्रांड एम्बेसडर है एयू Small Finance Bank के। किसके? एयू Small Finance Bank के ब्रांड एम्बेसडर हैं कियारा आडवाणी और आमिर खान। बोलो क्लियर है? एयू स्मॉल, चलो आगे बढ़े। एग्जैक्टली प्रिंसी, चलो आगे बढ़े is the tagline of AU Small Finance Bank. बोलो क्लियर है गाइस? हाँ या ना? इतना क्लियर है? जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो गाइज ये याद रखना आप लोगों ने। नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन को चलते हैं। और अगला पॉइंट हमारा क्या है बच्चे? अगला पॉइंट हमारा रहा नेक्स्ट क्वेश्चन ये, how many Small Finance Bank in India. दोस्तों प्रेजेंट टाइम पे कितने Small Finance Bank है इंडिया में? 10, 11, 12, 14 या फिर नन ऑफ द एबव। ठीक है, how many Small Finance Bank in India, Bharat में कितने Small Finance Bank है? 10, 11, 12, 14 या फिर नन ऑफ द एबव। दोस्तों how many Small Finance Bank in India, guys Small Finance Bank की बात करें अगर हम लोग यहां पर इंडिया में कितने Small Finance Bank हैं, तो दोस्तों अभी लास्ट Small Finance Bank बना आपका कौन सा? Unity Small Finance Bank, Unity Small Finance Bank बना आपका लास्ट में अभी। ठीक है, इसमें दो लोगों से दो लोग मिलके बनाए हैं और 50-50% क्या होने पर, तो गाइज आपको याद ना 50-50% क्या होने पर, तो दोस्तों आपको याद करना इनकी कैबिनेट पहला इंडिया का पहला बैंकिंग सेक्टर में पहला बैंक ऐसा है जो 50-50 कैपिटल 50-50% के कैपिटल पे बना है। और इसमें किसका किसका है, तो एक है दोस्तों सेंट्रम फाइनेंशियल सर्विसेज, सेंट्रम और एक है मेरे भाई भारत पे। आपने नाम सुना होगा भारत पे, ठीक है। तो गाइस भारत पे और सेंट्रम ने मिलके गाइस ये क्या हुआ है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। फिफ्टी फिफ्टी पर, यानी फिफ्टी परसेंट इसका, फिफ्टी परसेंट इसका, और unity small finance bank. So दोस्तों ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो टोटल कितने Small Finance Bank है? बारह। याद रखना दोस्तों, बारह Small Finance Bank है इंडिया में। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ प्रवेश भाई, एग्जैक्टली फिफ्टी इसके हैं, फिफ्टी उसके हैं। बोलो क्लियर है गाइस? अब इतना बेसिक से चीजें सारा कुछ कवर हो जाएगा या कंप्लीट हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? What is the initial capital of small finance bank? भाई लघु वित्त बैंक की प्रारंभिक पूंजी क्या होती है? यानी कि Small Finance Bank के लिए अगर आप इनिशियली लगा रहे हो, सपोज दैट बेसिक से पहला Small Finance Bank लगाने जा रहे हो, तो इसका इनिशियल कैपिटल क्या होगा? इनिशियल कैपिटल क्या होगा? सो दोस्तों इसका इनिशियल कैपिटल होगा टू हंड्रेड करोड़, ठीक है। अगर आप लोकल एरिया बैंक से या फिर आ, इस कोऑपरेटिव बैंक से बना रहे हो तो सौ करोड़ की ही रिक्वायरमेंट होगी। पेमेंट बैंक से बना रहे हो तो सौ, यानी कि वैसे अगर बेसिक से बना रहे हो इसको तो बेसिक से बनाने की बात करें हम तो इसका कितना रिक्वायरमेंट होगा गाइस, तो वो आपको याद रखना टू हंड्रेड करोड़ का। कितने का रिक्वायरमेंट होगा? टू हंड्रेड करोड़ की गाइस। बोलो क्लियर है? हाँ एग्जैक्टली। अतुल सर के लैंग्वेज में बोलो तो जस्ट लाइक चूरन। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, ओके, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं। अगला पॉइंट हमारा क्या है? अगला पॉइंट हमारा which committee recommended small finance bank. दोस्तों इसका हंड्रेड परसेंट जवाब आना चाहिए आप सभी का। क्यों क्यों हंड्रेड परसेंट जवाब आना चाहिए? क्योंकि गाइस आपको बता दें ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है और अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था और ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है गाइस, तो ये आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। जवाब देना, which committee recommended small finance bank. दोस्तों Small Finance Bank की क्या सिफारिश किस समिति ने की थी? गाइस जवाब दीजिएगा। Small Finance Bank की सम, आ, सिफारिश किस समिति ने किया था गाइस? ठीक है, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, वेरी गुड, सुपर। जी हाँ दोस्तों, it's correct answer is Usha Thorat committee. Guys यहां पे ध्यान सुनना, हम आपको सारी कमेटियां इसीलिए ऐसे ऑप्शंस लेके आते हैं ताकि वो सारी चीजें क्लियर हो जाएं, ताकि वो सारी चीजें आपकी क्लियर होती जाएं। आप ध्यान से सुनना गाइस। अगर हम बात करें मल्होत्रा कमेटी, तो इसके रिकमेंडेशन पे लाया गया था बैंक इंश्योरेंस। क्या लाया गया था? बैंक इंश्योरेंस, ठीक है।
नरसिम्हन कमेटी के रिकमेंडेशन पे rrb का गठन किया गया, रीजनल रूरल बैंक का, ठीक है। उषा थोराट कमेटी के रिकमेंडेशन पे Small Finance Bank का और नचिकेत मोर कमेटी के रिकमेंडेशन पे Payments Bank का स्थापना करवाई गई। तो ये आपको याद रखना है। Payments Bank, Payments Bank Nachiket Mor, Small Finance Bank Usha Thorat, RRB R Narasimhan committee, bank insurance Malhotra committee. तो दोस्तों याद रखना है किस कमेटी, उषा थोराट कमेटी के रिकमेंडेशन पे बेटा ये लाया गया। बोलो क्लियर है ये चीज। अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट। अब हमारा आता है एक और क्वेश्चन है कि recently which is the small finance bank formed. Recently, अभी रिसेंटली में, अभी हाल ही में किस लघु वित्त बैंक का गठन किया गया? और दोस्तों यही हमारे इंडिया का बारहवां Small Finance Bank हुआ है। जवाब दीजिएगा, बारहवां और सबसे लास्ट Small Finance Bank है इंडिया का। तो आपको जवाब देना है कि रिसेंटली में, अभी में, ठीक है, कौन सा, कौन सा Small Finance Bank इंडिया में ग-, इसका किसका गठन किया गया। और बैंक इंश्योरेंस क्या होता है, तो ऐसे समझना, कोई बैंक है, कोई बैंक है बेटा, ठीक है, और कोई इंश्योरेंस है, कोई इंश्योरेंस है, इंश्योरेंस वाले ने अपना प्रोडक्ट किसके पास आया, बैंक के पास आया और बैंक से टाई अप कर लिया कि सर आपके कस्टमर के थ्रू हमारा जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट है हम उसको बेचना चाहते हैं। और वही जिस प्रो-, जो हमारा ये जो पूरा प्रोसेस है, इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं बैंक इंश्योरेंस। यानी कि बैंक इंश्योरेंस मतलब आपका क्या होता है, इंश्योरेंस कंपनी बैंक वाले यानी कि बैंक, यानी कि बैंक के साथ टाई अप कर लेती है और बैंक के कस्टमर को यूटिलाइज करती है। ये ध्यान रखना आप लोगों ने, ठीक है। जी हाँ, जी हाँ दोस्तों, it's correct answer is Unity Small Finance Bank. आपको याद रखना है Unity Small Finance Bank is the क्या है, Small Finance Bank जो अभी सबसे रिसेंटली में लास्ट में क्या हुआ है, इसका, इसका गठन किया गया। बोलो क्लियर है गाइस, हाँ या ना? अब आते हैं दोस्तों पेमेंट बैंक के ऊपर। Payments Bank की बात करें गाइस, यहां पर ध्यान से सुनना दोस्तों। अब आते हैं हम लोग Payments Bank की बात करते हैं गाइस। Payments Bank की बात करें तो Payments Bank दोस्तों ये भी आया है किसमें, तो ये भी रजिस्टर होता है कंपनीज एक्ट, आपको याद रखना है कंपनीज एक्ट 2013 यानी कि 1956 यानी कि 2013 के अंडर में। बोलो क्लियर है ये चीज, ये आपको पता ही होगा, ये सबको पता होगा। एंड पेमेंट बैंक के लिए गाइस 100 करोड़ की रिक्वायरमेंट होती है कैपिटल की, इनिशियल पेमेंट बैंक की। इसके लिए कोई अनुभव की जरूरत नहीं पड़ती, इसके लिए कोई एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है गाइस। इसके कोई ब्रांचेस तो होते नहीं है, इसके कोई ब्रांचेस तो होती नहीं है कि भाई ब्रांच ओपन करना है, कुछ भी, कोई लोचा नहीं है, कोई लपाड़ा नहीं है इसमें, इस, ठीक है, याद रखना। पेमेंट बैंक गाइस याद रखना, पेमेंट बैंक क्या करता है, लोन नहीं देता। क्या नहीं करता बाबू, लोन नहीं देता, ये आपको याद रखना है। पेमेंट बैंक लोन नहीं देता दोस्तों, ये ध्यान से सुनना आप लोगों ने, ठीक है। दूसरा काम क्या करता है, पेमेंट बैंक डेबिट कार्ड देता है guys, payment bank debit card देता है। बोलो क्लियर है, ठीक है गाइस। ये क्रेडिट कार्ड नहीं देता, पेमेंट बैंक क्रेडिट कार्ड नहीं देता, बोलो देता है या नहीं देता? नहीं देता। गाइस इसमें कासा, कासा और राफा दोनों अकाउंट ओपन हो सकते हैं, दोनों अकाउंट ओपन हो सकते हैं। तो बशर्ते दोस्तों आपको एक चीज याद रखना, क्या मैक्सिमम अमाउंट कितना होना चाहिए guys? Maximum amount 2 lakh rupees, 2 lakh से ज्यादा नहीं होना चाहिए। बोलो क्लियर है? हाँ या ना? बोलो क्लियर है कि नहीं भाई? और ये किस लिए लाया गया था दोस्तों? तो ये लाया गया था ताकि डिजिटल पेमेंट को प्रमोट किया जा सके। गाइस डिजिटल पेमेंट्स को, ठीक है, डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट किया जा सके, ये आपको याद रखना है। और दोस्तों इसका कह सकते हो यही था कि भुगतान यानी कि ऑनलाइन भुगतान यानी पेमेंट सिस्टम को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जा सके। बोलो क्लियर है गाइस? तो ये ध्यान रखना आप लोगों ने पेमेंट बैंक के बारे में। एग्जैक्टली ये लोन प्रोवाइड नहीं करते रागिनी मैम, एग्जैक्टली बच्चे ये आपको याद रखना है। हाँ हाँ, Jharkhand academy for study sir, of course ये फ्री क्लास है सर, यूट्यूब पर है तो फ्री ऑफ कॉस्ट ही है मेरे भाई, ठीक है। तो दोस्तों याद रखना ये चीजें, मेन मोटो यही था। और गाइस एक बारी सेशन को शेयर करो यार, फटाफट सेशन को बढ़ाओ, बड़ा करो, ये आपका सेशन है, आप लोग डेली आते हो यहां पर, ठीक है। बोलो इतना क्लियर है, हाँ या ना? अगर इतना क्लियर है तो हम लोग आगे चलते हैं, ठीक है। सो गाइस आपको जवाब देना है कि आ, जी हाँ जी हाँ जी हाँ। तो दोस्तों ये ध्यान रखना आप लोगों ने, I hope कितना चीजें क्लियर होगा। एक मिनट कमेंट ले लें लोगों का। ए, सॉरी यार एक चीज और याद रखना, ओके सॉरी सॉरी एक चीज याद रखना, यहां पर एक चीज हमें यहां पे गड़बड़ लिख दिया, यहां पे राफा नहीं होगा, सॉरी सॉरी यहां पे राफा नहीं होगा, कासा ही होगा दोस्तों। यहां पे ऐसे एक मिनट रुक जाओ, रब कर दे इसको, ठीक है। एक चीज याद रखना, यहां पे हमने लिख दिया था झटके झटके में दोस्तों, याद रखना ये केवल केवल करंट अकाउंट एक्सेप्ट करता है, not, uh, term, uh, time demand deposit को ही एक्सेप्ट करता है, यानी करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट, ठीक है। करंट और सेविंग के थ्रू क्या करना है, ये एक्सेप्ट करता है दोस्तों। और मैक्सिमम अमाउंट कितना होना चाहिए, 2 लाख। गाइस अपडेट कर लो इसको, सॉरी सॉरी, ठीक है। टर्म डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करता, एग्जैक्टली प्रिंसी, सॉरी यार हम ध्यान नहीं दिया मैंने, और मैंने यहां पे लिख दिया। सो गाइस करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट ये आपका क्या करता है, एक्स, अ, करंट सॉरी कासा, कासा यानी करंट और सेविंग में ही डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, टर्म में डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करता, यानी कि आरडी और एफडी में डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करता। या ओनली, ओनली गाइस याद रखना, अच्छा नित्या बोलिए वैभव सर मिल गए, बहुत ढूंढा आपको। अच्छा अरे नित्या आराम से आप गूगल पे करो, यूट्यूब पे करो वैभव, तो अभी खुद ब खुद भटकते हुए कहीं ना कहीं दिख जाएंगे, ठीक है, मुंडे झुलाते हुए। क्योंकि गाइस आपको बता दें ये चीजें, अब हम आपको एक समराइज, अब देखो इसके बारे में लिखा हुआ सारा कुछ हम अपडेट कराते हैं, आप सुनते चलो, ठीक है दोस्तों। हिस्ट्री ऑफ पेमेंट बैंक बात कर रहे हैं हम लोग, यहां पे ध्यान से सुनना आप लोगों ने, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो गाइस आपको याद है 23 सितंबर 2013 में, गाइस 23 सितंबर 2013 की अगर हम बात करें, एक कमेटी बनाई गई थी financial services for small business and low income household, और जो किसके हेड कौन थे, नचिकेत मोर साहब थे। इसके हेड कौन थे, नचिकेत मोर साहब इस कमेटी के हेड थे। Was formed by the RBI, RBI के द्वारा यह कमेटी गठित की गई थी। ऑन 7 जनवरी, ध्यान से सुनिएगा, ऑन 7 जनवरी 2014 यानी कि 7 जनवरी 2014 की बात करें, नचिकेत मोर कमेटी सबमिटेड अपना फाइनल रिपोर्ट इसने सबमिट किया। यानी समझिएगा 13 में कमेटी बनाई गई, 14 में इन्होंने रिपोर्ट सबमिट किया, ठीक है, इन्होंने पूरा रिपोर्ट सबमिट किया। Among its various various recommendations, it recommended the formation of a new category of a bank called payments bank. यानी कि बाबू आपको बता दें यहां पे कि 2013 में इनको बुलाया गया rbi के द्वारा और एक कमेटी बनाई गई small business and low income household के लिए, और उस कमेटी पे, ठीक है, और इसी कमेटी के लिए दोस्तों आपको बता दें इसकी कमेटी के हेड थे नचिकेत मोर। और दोस्तों इस कमेटी का इन्होंने बोला और 13 में इनको बनाया गया और 14 तक इन्होंने सारा कुछ डाटा कलेक्शन किया और 2014 7 जनवरी को उन्होंने रिपोर्ट सौंप दिया rbi को। और उस रिपोर्ट में यह बोला गया कि सर एक नया, एक न्यू कैटेगरी लॉन्च करते हैं बैंक का जिसका नाम होगा पेमेंट बैंक। क्या नाम होगा? आई मीन टू से पेमेंट्स, एस लगाना है, इट्स Payments Bank. और दोस्तों 17 जुलाई 2014 को rbi ने रिलीज कर दिया एक draft guideline for payment banks seeking comments for interested entities and the general public. On 27 November RBI released the final guideline for payments bank. यानी कि दोस्तों आपको ऐसे याद रखना है कि rbi ने ऑफिशियली 27 नवंबर को rbi ने गाइडलाइन जारी किया, बोला कि हम एक Payments Bank का एक नया कैटेगरी लॉन्च करने जा रहे हैं बैंकिंग में। तो गाइज आपको बता दें ये सारा रामकथा था पेमेंट बैंक को लाने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों ये चीजें ध्यान रखना आप लोगों ने, पेमेंट बैंक के ऊपर ये पूरा। और गाइज इस कमेटी को हेड किसने किया था, किसके रिकमेंडेशन पे, तो नचिकेत मोर कमेटी, इनका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों introduction of payments bank. Payments bank के इंट्रोडक्शन के ऊपर मूव करते हैं दोस्तों, ठीक है। दोस्तों Payments Bank के ऊपर अगर बता नहीं करें, अगर हम बात करें यहां पे इंट्रोडक्शन ऑफ Payments Bank, तो guys payments bank is a new model of bank conceptualised by the Reserve Bank of India, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा कंसेप्चुअलाइज्ड है, यानी कॉन्सेप्ट उसी के द्वारा लाया गया।
These bank can accept restricted deposit, यानी कि ये बैंक एक्सेप्ट तो करेगा डिपॉजिट, लेकिन गाइस कौन सा डिपॉजिट एक्सेप्ट करेगा? रिस्ट्रिक्टेड डिपॉजिट होगा, ठीक है। करंट लिमिटेड कितना है, करंटली लिमिटेड कितना है ये? 2000 पर कस्टमर, यानी कि सॉरी 2000 करें 2 लाख पर कस्टमर, यानी कि पहले ये कितना था, पहले ये 1 लाख रुपए था, अब इस 1 लाख अमाउंट को बढ़ा के 2 लाख कर दिया गया, यानी 2 लाख रुपए पर कस्टमर ये डिपॉजिट एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। दोस्तों याद रखना, these banks can not issue loans, guys ध्यान से सुनना, एंड क्रेडिट कार्ड्स, ये बैंक लोन और क्रेडिट कार्ड इशू नहीं कर सकते। Both current account and savings account, यानी करंट अकाउंट, ठीक है, यहां पर देख सकते हो करंट अकाउंट और savings account can be operated by such banks. इन बैंकों के द्वारा करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट ओपन किया जा सकता है, ठीक है, ये कर सकते हैं। Payments bank can issue services like ATM cards, ठीक है, debit cards, net banking and, and mobile banking, यानी कि ये सर्विसेज प्रोवाइड करेंगी एटीएम कार्ड की, डेबिट कार्ड की, नेट बैंकिंग की, मोबाइल बैंकिंग की। क्लियर है गाइस? और Bharti Airtel setup India first live payment bank, यानी कि भारती एयरटेल, यानी कि Airtel, Airtel Payments Bank India का सबसे पहला पेमेंट बैंक था दोस्तों, जो यानी कि इसके द्वारा लगाया गया, आ, जो rbi ने अलाउ किया था, तो सबसे पहला लाइसेंस लेने वाला पे, आ, Payments Bank का कौन बना था? एयरटेल, और यही मार्केट में सबसे पहले लॉन्च हुआ था। तो बोलो क्लियर है ये चीज? तो गाइस ये सारा रामकथा जो इंट्रोडक्शन है वो आपके सामने है, यहां पर है। क्लियर है दोस्तों? क्लियर है? अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। अब हमारे ये टोटल 6 पेमेंट बैंक है दोस्तों, ये टोटल के total 6 payment bank are there, यानी कि यहाँ पे टोटल 6 पेमेंट बैंक है। Airtel New Delhi headquarter New Delhi, India Post Payment Bank New Delhi, Fino Payment Bank Mumbai, इसका हेडक्वार्टर कहां पे? मुंबई में है। जियो का हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में है। तो पेटीएम का कहां पे है? नोएडा में है। ठीक है, एनएसडीएल का कहां पे है? मुंबई में है। सो दोस्तों ये हमारा क्या है, ये बैंकों के यानी कि Payments Bank के हेडक्वार्टर्स है। अभी इंडिया में 6 पेमेंट बैंक है, 12 Small Finance Bank है और 12 पब्लिक गवर्नमेंट यानी कि, आ, पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं। ये आपको याद रखना है, ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं गाइस, आपके लिए आगे में बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा। ये आपको समझ नहीं आ रहा होगा इस समय, आप लोग मस-, मस्ती में हो, लेकिन दोस्तों एग्जैक्टली ये बहुत ज्यादा सीरियस टॉपिक है, ये ध्यान रखना, क्योंकि सबसे ज्यादा देखो इनको लाया ही गया था, ठीक है, डिजिटल पेमेंट को प्रमोट करने के लिए। किसके लिए? डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट करने के लिए लाया ही गया था दोस्तों, तो ये ध्यान रखना आप लोगों ने। बोलो क्लियर है गाइस?
ठीक है, अब आते हैं दोस्तों, अब इसके एमसीक्यूज के ऊपर आते हैं। ठीक है, अब इसके एमसीक्यूज पर आते हैं। Which among the following activities are not permitted to Payments Bank. दोस्तों भुगतान बैंकों में निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियों की अनुमति नहीं है? Remittance services, issuing ATM cards, ठीक है, issuing credit cards, accepting demand deposits या नन ऑफ द अबव। जवाब दीजिएगा दोस्तों, इनमें से कौन सी गतिविधियाँ एक्सेप्टेड नहीं है दोस्त? जवाब देना दोस्त फटाफट जल्दी जल्दी। ओके, यहाँ पे हाउ मेनी प्राइवेट बैंक, बेटा प्राइवेट बैंक ऐसे आतना, प्राइवेट बैंक इंडिया में कितने हैं? तो प्राइवेट बैंक इंडिया में 21 हैं, 21 प्राइवेट बैंक है। फॉरेन बैंक की बात करें बाबू, फॉरेन बैंक आपको बता दें अभी में 45 थे, शायद 44 हो गए, एक बार ही चेक कर लेना। 45 प्राइवेट बैंक थे, अभी 44 आई थिंक एक हटा है कोई, अब एक बार ही चेक कर लेना, ठीक है। पब्लिक सेक्टर बैंक कितने हैं? पब्लिक सेक्टर बैंक कितने हैं दोस्तों? पब्लिक सेक्टर बैंक 12 है। Small Finance Bank कितने हैं? वो भी 12 है। Payments Bank कितने हैं? तो वो है आपका 6। और दोस्तों यहां पर क्या होगा? इशूइंग क्रेडिट कार्ड्स, यहां पे पूछा हुआ आर नॉट, यहां पे कौन सी एक्टिविटी परमिटेड नहीं है? Issuing credit card. Guys credit card issue नहीं करता, ये क्या है? जी हां, यही यानी इशूइंग क्रेडिट कार्ड लिखा हुआ है, तो ये क्रेडिट कार्ड इशू नहीं करता कौन? Payments Bank. अगला question, what is the maximum amount of loan can be extended by Payments Bank? दोस्तों भुगतान बैंकों के द्वारा अधिकतम कितनी ऋण राशि दी जा सकती है? लोन में कितना लोन दिया जा सकता है गाइस? फटाफट जवाब दीजिएगा। बारह बारह छह बारह, ऐसे याद करना, बारह स्मॉल फाइनेंस, बारह पब्लिक सेक्टर, इक्कीस प्राइवेट सेक्टर, बारह बारह इक्कीस और छह Payments Bank, छह और पैंतालीस, ठीक है, ऐसे याद रखना। टोटल इक्कीस प्राइवेट सेक्टर, जी हाँ जी हाँ, तो टोटल rrb 43 है पार्थ, तैतालीस तैतालीस फोर्टी थ्री। ओफो, अभी भी देखो गड़बड़ कर रहे हो, बहुत सारे लोग गड़बड़ कर रहे हैं। गाइस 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 यहां पर पूछा हुआ है लोन, तो यार लोन कहां देता है? लोन नो लेंडिंग पावर, इसको लोन देने का कोई राइट ही, अधिकार ही नहीं है इसको, याद करना, इसको राइट ही नहीं है। और आप जो बोल रहे हो 2 लाख रुपए, वो 2 लाख डिपॉजिट करने का है, 2 लाख मैक्सिमम डिपॉजिट आप कितना कर सकते हो पर कस्टमर, ऐसे याद करना, पर कस्टमर दोस्तों पर customer maximum deposit guys, पर कस्टमर मैक्सिमम डिपॉजिट कितना है? 2 लाख रुपीस। पहले ये और कम था, पहले ये कितना था? 1 लाख रुपए हुआ करता था। बोलो क्लियर है ये? जी हाँ, ये आप लोगों को इतना बेसिक क्वेश्चन आपको पता ही नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट, अगला पॉइंट हमारा क्या है? What is the minimum capital required to set up Payments Bank? दोस्तों भुगतान बैंक स्थापित करने के लिए आवश्यक न्यूनतम पूंजी क्या है? गाइस पेमेंट बैंक के लिए रिक्वायरमेंट, पेमेंट बैंक को कैपिटल रिक्वायर सेटअप के लिए, ठीक है, पहले यानी न्यूनतम कैपिटल क्या होगी? 100 करोड़, 75 करोड़, 50 करोड़, 25 करोड़ या 30 करोड़? जवाब दीजिएगा guys, what is the minimum capital required to set up Payments Bank? जी हाँ, इट्स 100 करोड़ गाइस, एग्जैक्टली 100 करोड़ इसके लिए याद रखना, 100 करोड़ आपको बेसिक से अगर इनिशियल की बात हो रही है तो इनिशियल कैपिटल है, मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट कितनी को होनी चाहिए, तो 100 करोड़ की। क्लियर है? अगला पॉइंट, विच कमिटी, किस कमिटी ने विचार किया था, म्यूटेड, मोटेड, which committee mooted the idea of Payments Bank, यानी भुगतान बैंकों के विचार को किस समिति ने, हमें लूटा लिखा हुआ है यहाँ पे हो गया, विच कमिटी रिकमेंडेड कह सकते हो, किस कमिटी ने, किस समिति ने विचार को यानी, अ, दिया था rbi को कि सर हम एक न्यू कैटेगरी क्रिएट करते हैं बैंक में। वो किसने बोला? Vimal Jalan, Nachiket Mor, PG Naik, YV Reddy या नन ऑफ द अबव। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, very good, it's correct answer is Nachiket Mor committee. Guys आपको याद करना, Nachiket Mor committee is the correct answer. किसके लिए? तो दैट इसी कमिटी ने, इसी कमिटी ने आइडिया दिया था Payments Bank के लिए। अगला question, what is the maximum amount of balance can be maintained by an individual in Payments Bank? दोस्तों एक व्यक्ति भुगतान बैंक में अधिकतम कितनी राशि शेष रख सकता है, यानी कितना जमा कर सकता है, ऐसे समझ लो आप, ठीक है, इंडिविजुअल। जवाब दो, ठीक है।
ठीक है, सो गाइस याद रखना it's correct answer is 2 lakh. आपको पता ही होगा हमने बोला कि पहले ये कितना हुआ करता था, 1 लाख, अब इसको बढ़ा के कितना कर दिया गया, 2 लाख। तो गाइस अब कोई भी इंडिविजुअल अगर हम बात करें तो वो कितना रख सकता है, 2 लाख रुपए पर्टिकुलर एक अकाउंट में, उससे ज्यादा डिपॉजिट ही नहीं कर सकता, याद रखना इसमें। नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं। अगला पॉइंट हमारा क्या है, ठीक है, RBI will consider grant full license for payment banks under which section of the Banking Regulation Act 1949। दोस्तों हमने बात किया था, इसका आंसर देना, हमने बात किया था कि कोई, आ, Payments Bank अगर हम बात करें वो रजिस्टर्ड होता है दोस्तों किसके अंडर में, तो दोस्तों वो रजिस्टर्ड होता है कंपनीज एक्ट, ठीक है, कंपनीज एक्ट 2013 के अंडर में। ओके, पहले ये कहा था कंपनीज एक्ट 1956, अभी कंपनीज एक्ट 2013 है अमेंडमेंट करने के बाद, ठीक है। तो अभी इसमें लिखा हुआ है कि लाइसेंस पेमेंट बैंक का लाइसेंस किस एक्ट में मिलता है, तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के सेक्शन 22 में। गाइस इसको नोट डाउन कर लेना अगर जरूरत हो तो, अगर याद कर सको तो माशाल्लाह इससे अच्छी कोई बात ही नहीं है कि सेक्शन 22 में बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 यानी कि बीआर एक्ट 1949 के सेक्शन 22 में Payments Bank को लाइसेंस एंड ऑथराइज किया गया है rbi के द्वारा कि ये पेमेंट बैंक जो न्यू कैटेगरी होगी बैंक में ये वर्क करेगी for digital payment in Indian market या इंडियन फाइनेंशियल मार्केट जो भी है, ठीक है। जी हाँ दोस्तों याद रखना सेक्शन 22, गाइस सेक्शन 22, बोलो क्लियर है ये चीज, ठीक है। अब भाई इसके बाद आपके इंग्लिश की क्लास है, ठीक है। इंग्लिश आपको तो पता होगा, हम ये समझ सकते हैं मेरे क्लास में इसलिए कम आ रहे हैं लोग कि, आ, मे बी अभी प्री है लोगों का, आ, परसों में भी, सैटरडे को भी है, संडे को भी है, ठीक है। तो मे बी हम समझ सकते हैं, ठीक है चलो मंडे से हमारा मे बी कुछ और लोग आ जाए यहाँ पे क्योंकि उनका मेंस होगा। बट इसके बाद जस्ट बाद मैम की क्लासेस है, तो भाई मैम को, हाँ मैम प्लीज आज क्या बताने वाले हो?
आज सर हम लोग करने वाले हैं प्रोनाउन के बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो जिस तरीके के क्वेश्चंस हमारे पेपर में पूछे जाते हैं, राइट, उसी के बेसिस पर एक बहुत अच्छा कलेक्शन मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, जिसमें हम प्रोनाउन के बेसिस पर ही सारे एरर जो हैं वो आपसे पूछेंगे। और वीडियो को लाइक क्यों नहीं करते हो तुम लोग, हैं? किसी का इंतजार कर रहे हो कि मुहूर्त वुहूर्त निकलेगा? सर इतने एफर्ट्स करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं और आपको इतना बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन करते हैं, वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हो तुम लोग, बड़ी खराब बात है ये।
पता नहीं मैम इन लोगों को क्या चाहिए, अब हमको समझ ही नहीं।
ऐसे नहीं, ऐसे नहीं चलेगा सर। अभी हम ये मान सकते हैं थोड़े दिनों के लिए कि बच्चों का जो एक तरीके से कहो कि ये जो हमारे ibps clerk वाले एग्जाम है, बच्चों को ज़्यादा टेम्प्ट कर रहे हैं ना कि सब उधर ही तरफ लगे हुए हैं, बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
हाँ
अगर ऐसा है तो वो भी अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए, पढ़ाई करते रहो। और अगर आप लोग शुरुआत ही कर रहे हो तो बिल्कुल ये बैचेस आप ही लोगों के लिए हैं, ठीक है। आप बस ये सोचिएगा कि आपके फाउंडेशन को इस तरीके से स्ट्रॉन्ग करेंगे कि आगे अगली बार जब ये सारे एग्जाम्स होंगे ना, तो आप सोचोगे कि already prepared for each and every exam, चाहे वो ibps clerk हो, sbi clerk हो या फिर पीओ हो, ibps po या फिर sbi po, राइट। तो अभी सर वाइंड अप करेंगे अपना सेशन, उसके तुरंत बाद मैं यहाँ से अपना सेशन शुरू करूंगी, तो कोई कहीं भी नहीं जाएगा, राइट। प्रॉमिस कर दो अभी जल्दी की जल्दी, कोई कहीं नहीं जाएगा ना? हाँ प्रॉमिस कर दिया सर बच्चों ने, अब कोई कहीं नहीं जाएगा। Thank you so much sir.
Thank you okay so guys ये रहा आपका, और ये हमारे जो भी आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे ये सारे बैचेस जो आपको दिख रहे हैं गाइज, ये सब कुछ आपका सारा सॉल्यूशन एक ही है, बैंक महापैक। आप इसको रिकमेंड कर सकते हो, बैंक महापैक को प्रेफर कर सकते हो, सारे चीजें बैंक महापैक में मिलेंगी। आपको कोड लगाना है Y three zero seven, Y three zero seven लगा के बैंक महापैक लेते हो तो ये सारे बैचेस आपको इसी में मिल जाएंगे, चाहे वो मिशन मेंस हो, चाहे उड़ान हो, बैंक फाउंडेशन हो, संकल्प हो, शिखर हो, जो भी है आपको यहाँ पे सब कुछ मिल जाना है। और दोस्तों ये आपका क्या है, ये आपके एनएचबी के बैचेज है जो सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों। कब से स्टार्ट हो रहा है? सिक्सटीन दिसंबर से, जिसमें बैंकिंग अवेयरनेस, ठीक है, स्टैटिक की बात करें और गाइस current affairs इस बैच में हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, आप जुड़ना ना भूलो, ठीक है। इस बैच में आप वाई थ्री जीरो सेवन लगा के इस बैच में एनरोल कराते हो तो ये बैच मात्र एटीन हंड्रेड का हो रहा है। और हम तो ये बोलेंगे इसको भी अगर नहीं ले रहे हो तो आप बैंक महापैक को प्रेफर करो। बैंक महापैक गाइस सबसे बेस्ट है, इसमें आपको सारा चीज मिल जाएगा जो इंटरेस्टेड है और इस कोड को लगा के जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है। तो thank you guys, bye, take care, और आप सभी अपना ख्याल रखना, ठीक है। तब तक के लिए दोस्तों हम आपसे फिर से मिलेंगे कल में नए टॉपिक के साथ, नए सेशन के साथ। कल हम लोग एक चीज और, कल हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बैंकिंग एमसीक्यूज, यानी कि जो आप लोगों ने पढ़ा, बैंकिंग इंडस्ट्री पढ़ा, बैंक, इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री, उस वो हो गया, बैंक हेडक्वार्टर्स पढ़े हम लोगों ने, rbi पढ़ा, rbi सब्सिडरीज पढ़ा, rbi के एसोसिएट, सब, सब कुछ फंक्शंस, और आपका नाबार्ड, rrb, ठीक है, और सारे कुछ पढ़ डाले, इससे रिलेटेड एमसीक्यूज कल होगा कल में, ठीक है। तो सारा कुछ हम डिस्कस करवाएंगे, तो कल लाइव आना ना भूलना दोस्तों। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, बाय, टेक केयर, हर हर महादेव भाई।
ये अच्छा, और देखना मेरा तो इतने नक्शे गायब कर दिए, इतनी भद्दी फोटो लगाई है, देखना।